वैष्णो देवी चौक पर सहकार्य मंच के सदस्यों ने राजमाता अहिल्याबाई होलकर के जयंती पर किया अभिवादन।
कार्यक्रम संयोजक सहकार्य मंच के अध्यक्ष श्री मनोज अग्रवाल द्वारा श्री सेतराम सेलोकर की अध्यक्षता में पूर्व नगर सेवक हितेश जोशी की विशेष उपस्थिति में किया गया। सर्वप्रथम पंडित आशीष मार्जीवी ने राजमाता होलकर के तैल चित्र का पूजन और पुष्पमाला अर्पण सेतराम सेलोकर से करवाया। पूर्व नगर सेवक श्री हितेश जोशी एवं सेलोकर ने राजमाता के जीवन पर प्रकाश डाला। अंत में श्री हितेश जोशी, मनोज अग्रवाल, संजय रावल, महेंद्र कटारिया, मच्छिंद्र सिलेवारू, इंद्रजीत वासनिक, आशीष मार्जीवे, मधुसूदन सारड़ा, अशोक सोमानी, निरंजन दहीवाले, सचिन चंदनखेड़े, गिरीश पिल्लई ने राजमाता के तैलचित्र पर पुष्प अर्पण कर अभिवादन किया। अहिल्याबाई होलकर मराठा साम्राज्य की प्रसिद्ध महारानी तथा इतिहास प्रसिद्ध सूबेदार मल्हारराव होलकर के पुत्र खंडेराव की धर्मपत्नी थी। उन्होंने माहेश्वर को राजधानी बनाकर शासन किया। राजमाता अहिल्याबाई होलकर ने अपने राज्य की सीमाओं के बाहर भारत भर में प्रसिद्ध तीर्थों और स्थानों में मंदिर बनवाए, घाट बनवाए, कुओं और बावड़ियों का निर्माण किया, मार्ग बनवाए, काशी विश्वनाथ में शिवलिंग को स्थापित किया, भूखों के लिए अन्न सत्र खोले और प्यासों के लिए प्याऊ बिठलाई। मंदिरों में विद्वानों की नियुक्ति शास्त्रों के मनन चिंतन और प्रवचन हेतु की। INBCN news के लिए अभिषेक पानसी की रिपोर्ट।